Hello friends, welcome back to SKH classes. Friends, जो student high court LDC exam के लिए तैयारी कर रहे हैं उसके रिगार्डिंग अपने आज डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट जो High Court LDC से संबंधित है उनके मन में एक डाउट, जो कॉमन डाउट स्टूडेंट के मन में आ रहा है वो है क्या High Court LDC exam के साथ साथ में CET Exam की भी तैयारी करनी चाहिए। और यहाँ पर अपने इसी को लेकर डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पे फ्रेंड्स जो सीईटी आपका ट्वेल्थ लेवल सीईटी होने वाला है उसके अंदर एक एलडीसी की वैकेंसी भी आने वाली है, काफ़ी अच्छी पोस्ट पे वैकेंसी आने वाली है। तो क्या ये दोनों चीज़ें हमारी कॉमन चल सकती है, यानी कि दोनों वैकेंसीज की हम साथ में तैयारी कर सकते हैं, उसके रिगार्डिंग में अपने डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, तो आप इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना और ये वीडियो I think आप सभी स्टूडेंट के लिए हेल्पफुल रहने वाली है, क्योंकि जो आपके जो डाउट है वो मैं एज ए स्टूडेंट आपके सामने शेयर करने वाली हूँ कि आपको इस सिचुएशन को किस प्रकार से हैंडल करना है। ठीक है फ्रेंड्स, सबसे पहले जो student high court LDC exam के लिए तैयारी कर रही है उनको लेकर अगर अपने चलें तो उनमें कौन-कौन से सब्जेक्ट है जो उन्हें अच्छे से तैयार करने हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हो। मैं तो फ्रेंड्स यहाँ पे सबसे पहले अपने High Court LDC exam को लेकर चलते हैं और क्या-क्या इसके अंदर सब्जेक्ट है जो शामिल किए गए हैं High Court LDC exam के अंदर। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसमें है राजस्थान जीके, है ना। राजस्थान जीके अगर मानते हो तो कंप्लीट राजस्थान जीके आपको अच्छे से तैयार करना होगा। लेकिन यहाँ पर अगर फ्रेंड्स अपने बात करें High Court LDC exam की, तो मेरा यही मानना है कि High Court LDC exam का जो लेवल होता है, यानी क्वेश्चंस का जो लेवल रहता है वो आपको एक बार जरूर देखना चाहिए। उसके रिगार्डिंग मैं आपको बता दूंगी किस प्रकार से जो अभी पीछे एग्जाम हुआ है उसमें क्वेश्चंस किस प्रकार के पूछे गए हैं, क्वेश्चंस का क्या लेवल रखा गया है, उसी के अकॉर्डिंग आपको माइंडसेट भी करना होगा, है ना। माइंडसेट भी आपका उसी के अकॉर्डिंग होना चाहिए किस प्रकार के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। और सेकंड यहाँ पर आप देखो हिंदी, और यहाँ पे थर्ड टॉपिक की बात करते हैं इंग्लिश, एंड फोर्थ है आपका यहाँ पे करंट अफेयर। यानी ये जो टॉपिक है आपके High Court LDC exam के अंदर पूछे जाने वाले हैं ना। और आपका यहाँ पे जो पेपर रहने वाला है वो है 300 नंबर का पेपर रहेगा, प्लस में आपकी टाइपिंग रहेगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको एक चीज़ समझनी है कि आपको इस एग्जाम को, तो फ्रेंड्स इस एग्जाम की अगर अपनी बात करें तो यहाँ पर आपके एग्जाम के साथ साथ आपको टाइपिंग पे भी फोकस करना पड़ेगा, क्योंकि इसके अंदर अगर अपनी बात करें तो यहाँ पर सिर्फ ओनली बेसिक अगर अपने सब्जेक्ट की बात करें तो यहाँ पे मेन थ्री सब्जेक्ट ही है ना। मेन तो थ्री सब्जेक्ट है। करंट अफेयर की बात करते हैं तो करंट अफेयर के मानकर चलो हर एग्जाम में चार से पांच क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लेकिन हमें पढ़ना पड़ता है करंट अफेयर भी अच्छे से, है ना। तो करंट अफेयर भी आपको इसमें से अच्छे से तैयार करना होगा। लास्ट सिक्स मंथ का आपको यहाँ पे करंट अफेयर तैयार करना होगा। और यही स्ट्रेटेजी अगर अपने अदर एग्जाम की बात करते हैं करंट अफेयर को लेकर, तो वहां पर भी आपको लास्ट सिक्स मंथ का करंट अफेयर पढ़ना पड़ता है अच्छे से। तो यहाँ पे आपको करंट अफेयर भी नहीं छोड़ना है, अच्छे से तैयार करना है। ठीक है, अब यहाँ पर आप देखो फ्रेंड्स, तो यहाँ पर अगर अपनी बात करें तो यहाँ पर आपका जो टोटल पेपर रहने वाला है वो 300 नंबर का रहेगा। प्लस में इसमें एक मेन चीज़ होती है वो है नेगेटिव मार्किंग, इसमें बिल्कुल नहीं होती। इस पेपर में आपके नेगेटिव मार्किंग नहीं होती, यानी आपको सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने होते हैं, जो 150 क्वेश्चंस होते हैं वो सारे आपको अटेम्प्ट करने होते हैं, चाहे आप किसी प्रकार से करो, है ना, तुक्का भी मारो तो भी चल जाएगा उसमें। तो आपको यहाँ पे सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने होते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर अपनी बात करें तो यहाँ पर इस एग्ज़ाम में टाइपिंग का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल रहता है, यानी कि टाइपिंग स्पीड बहुत ही अच्छी मांगी जाती है, तो इसलिए यहाँ पे जो टाइपिंग होती है वो मेन रोल जो है प्ले करती है इस एग्ज़ाम के अंदर, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर अपनी टाइपिंग की बात करें तो आपको टाइपिंग कंटिन्यू करनी है, यानी अभी से आप अपनी टाइपिंग कंटिन्यू रखें, लेकिन जैसे ही आपका एग्जाम का वन मंथ रहे, लास्ट वन मंथ, तब आप टाइपिंग को स्किप कर सकते हो और एग्जाम के बाद में फिर से आप कंटिन्यू कर सकते हो, ठीक है। तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं कि क्या आप CET Exam की बात करते हैं तो CET Exam के अंदर अगर अपने देखें तो यहाँ पर CET का सिलेबस जो है वो एक्स्ट्रा इतना है, यानी कि साइंस है, कंप्यूटर है और मैथ है, है ना। इतने सब्जेक्ट के अलावा आपको साइंस पढ़नी है, कंप्यूटर पढ़ना है और मैथ पढ़नी है, ठीक है। अब फ्रेंड्स बात करते हैं कि क्या आपको HIGH COURT LDC एग्जाम के साथ साथ में CET Exam की भी तैयारी करनी चाहिए। तो ये है फ्रेंड्स, अगर अपने बात करें CET ट्वेल्थ लेवल सिलेबस को मैं यहाँ पे डिफाइन कर रही हूँ, मैं आपको सजेस्ट नहीं कर रही हूँ कि आप ग्रेजुएशन लेवल एग्जाम की भी तैयारी करें HIGH COURT LDC एग्जाम के साथ साथ में, क्योंकि CET Exam अगर आप तैयारी करते हो तो इसमें सिर्फ ओनली आपको एक बेनिफिट होने वाला है, वो है इसके अंदर जो LDC की वैकेंसी आने वाली है उस एग्जाम को भी आप दे पाओगे, ठीक है। बट फ्रेंड्स यहाँ पे आपको एक माइंड सेट करना होगा, है ना। माइंड सेट के बारे में भी मैं आपको बताऊंगी कि किस प्रकार से कौन स्टूडेंट जो है दोनों एग्जाम की एक साथ तैयारी कर पाएंगे, है ना। तो ये सारी चीज़ें हैं, कौन से स्टूडेंट जिनको बिल्कुल नहीं करनी चाहिए CET Exam की तैयारी और कौन से स्टूडेंट जिनको CET Exam की तैयारी कर लेनी चाहिए HIGH COURT LDC एग्जाम के साथ में, वो चीज़ें अपनी डिस्कस करने वाले हैं। अब फ्रेंड्स यहाँ पे आप देखो तीन सब्जेक्ट है, यानी साइंस है, कंप्यूटर है और मैथ है। तो फ्रेंड्स अगर अपनी बात करें कि कौन से स्टूडेंट जो CET Exam को भी दे पाएंगे या CET Exam की भी उन्हें थोड़ा पढ़ लेना चाहिए, तो यहाँ पर जिन स्टूडेंट ने अदर एग्जाम की तैयारी की है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट होंगे जिन्होंने HIGH COURT LDC फॉर्म फिल किया है, अच्छे से इस एग्ज़ाम की तैयारी कर रही हैं, लेकिन उन स्टूडेंट ने पहले कोई और एग्ज़ाम दिया है और उस एग्ज़ाम में उन्होंने मैथ भी पढ़ी है, यानी उनकी मैथ भी बहुत अच्छी है, उनकी साइंस भी ऑलरेडी बहुत अच्छी है और कंप्यूटर की बात करते हैं तो कंप्यूटर का बेसिक नॉलेज भी उनका अच्छा है, तो उन्हें ये एग्ज़ाम बिना तैयारी के भी अगर वो देना चाहे तो वो दे सकते हैं, कोई इसमें इश्यू नहीं रहेगा। क्योंकि यहाँ पे आपका जो CET Exam होने वाला है इसके अंदर मानकर चलो पाँच गुना स्टूडेंट पास किए जाएंगे जो आपकी वैकेंसी रहेगी, है ना।
यहाँ पर High COURT LDC वाले स्टूडेंट के लिए अगर बात करूँ तो वो CET Exam के अंदर जो एलडीसी वैकेंसी आने वाली है उसके लिए वहाँ पे उनको प्रॉफिट ये रहेगा कि उसमें भी टाइपिंग है। तो अगर वो इस एग्ज़ाम का प्री क्लियर कर लेते हैं ना, कई बार होता है कि अपने थोड़ा पढ़ते हैं और अपना एग्ज़ाम क्लियर हो जाता है। प्री एग्ज़ाम क्लियर होने के बाद में आपका जो मेंस एग्जाम है उसमें आपको टाइम मिलेगा, उस टाइम तक I think high court LDC की टाइपिंग हो चुकी होगी ना, तो आपके लिए यहाँ पर बेनिफिट रहेगा। लेकिन जिन स्टूडेंट ने यहाँ पर बिल्कुल भी जिनको नॉलेज नहीं है मैथ का, साइंस का और कंप्यूटर का, यानी कि जो फ्रेशर बच्चे हैं, है ना, बिल्कुल जिनको नॉलेज नहीं है, अगर वो स्किप करना चाहते हैं CET Exam को तो वो स्किप कर सकते हैं, वो सिर्फ only high court LDC exam पे फोकस कर सकते हैं अच्छे से, है ना। लेकिन आपको ये मानना होगा फ्रेंड्स, मेरा यही कहना है कि आपको इसमें अच्छा स्कोर करना होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं यही कहूँगी कि जो HIGH COURT LDC exam के लिए जो स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं उनको यहाँ पे अच्छा स्कोर करना पड़ेगा। मानकर चलो 300 नंबर जो आपका पेपर रहेगा उसमें से आपको 250 प्लस मार्क्स लेकर ही आने पड़ेंगे ना, तो आपको इस तरीके से तैयारी अच्छे से करनी होगी, है ना। तो ये है जो स्टूडेंट जिन्होंने ये सब्जेक्ट कभी पढ़े ही नहीं है, कभी देखे ही नहीं है, वो स्टूडेंट इस चीज़ को स्किप कर सकते हैं, वो आ, सिर्फ only high court LDC exam पे फोकस कर सकते हैं। बाकी जो स्टूडेंट यहाँ पे सीईटी को भी साथ लेकर चलना चाहते हैं तो उनके लिए यहाँ पे एक्स्ट्रा तीन सब्जेक्ट रहेंगे। तो यहाँ पर अगर कोई स्टूडेंट ऐसा है जिसकी मैथ बहुत ज़्यादा वीक है तो वो एक बार मैथ को स्किप कर सकता है। बाकी ये जो सब्जेक्ट है आपकी, यानी कि इतने सब्जेक्ट तो आपको HIGH COURT LDC के लिए अच्छे से तैयार करने, बाकी आप एक या दो घंटे जो ये दो एक्स्ट्रा सब्जेक्ट है यानी साइंस और कंप्यूटर को भी दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर भी अगर आप देखो तो साइंस और कंप्यूटर की अगर अपनी बात करें तो कंप्यूटर सब्जेक्ट आप एक या दो दिन में अच्छे से कर सकते हो, है ना। और फ्रेंड्स मैं आपको क्या करूँगी, यहाँ पे कंप्यूटर सब्जेक्ट से रिलेटेड एक या दो वीडियो आपको इस चैनल पे प्रोवाइड करवा दूँगी, आप उतना पढ़ लेना, आपके लिए सफिशिएंट रहेगा, ठीक है। जब आपका एग्जाम होगा उस टाइम आप वो वीडियो जरूर देख लेना, आपके लिए सफिशिएंट रहेगा, उससे ज़्यादा आप मत पढ़ना चाहिए। बाकी मैं आपको कंप्यूटर का यहाँ पे सिलेबस दिखा देती हूँ कितना है, क्योंकि ये सिलेबस जो है ना कंप्यूटर का बहुत ही छोटा सिलेबस है और इसको आप एक या दो दिन पढ़ना चाहो तो बहुत ही अच्छे तरीके से आप तैयार कर सकते हो। और जिन स्टूडेंट ने यहाँ पे अदर एग्जाम की तैयारी की है, लगभग ये कंप्यूटर सब्जेक्ट है जो हर एग्जाम के अंदर कॉमन रहता है, है ना, कॉमन रहता है, तो सभी स्टूडेंट का लगभग बेसिक तैयार होता है। तो इसके अंदर अगर अपने CET Exam की बात करें तो यहाँ पर आपका जो सिलेबस दे रखा है बिल्कुल बेसिक सिलेबस इन्होंने इंक्लूड किया है, यानी कि स्टूडेंट को कंप्यूटर का बेसिक नॉलेज होना चाहिए। अब देखो फ्रेंड्स यहाँ पर कंप्यूटर का जो सिलेबस इन्होंने लिया है वो ये सिलेबस है, जिसके अंदर इन्होंने यहाँ पे करेक्टरिस्टिक, सिंपल करेक्टरिस्टिक क्या है कंप्यूटर की, ये पूछी है। और कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन के अंदर रैम रोम जो मेमोरी होती है इनसे रिलेटेड आपसे पूछा जा सकता है। फाइल सिस्टम या फिर इनपुट आउटपुट डिवाइसेस, यानी कि इनपुट आउटपुट डिवाइसेस पे आप देख लेना, बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं, सिंपल क्वेश्चंस होते हैं। क्वेश्चंस पूछा जाता है कि क्या ये इनपुट डिवाइस है या आउटपुट डिवाइस है, सिंपली क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो ये बहुत ही बेसिक रहता है। बाकी यहाँ पे एमएस ऑफिस के जो टॉपिक है, एमएस वर्ड है, एक्सेल है, पावर पॉइंट है, तीन टॉपिक ये आपके इंक्लूड किए गए हैं। यानी कि अगर आपने देखें तो इसके अंदर कंप्यूटर जो सिलेबस रखा गया है बहुत ही छोटा सिलेबस है, बेसिक आपके क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और रिपीटेड क्वेश्चंस रहेंगे। तो ये आपको सब्जेक्ट कंप्लीट कर लेना है, ठीक है। बाकी बचा हुआ आपका जो सब्जेक्ट रहेगा वो रहेगा यहाँ पे साइंस। साइंस सब्जेक्ट को आप करना चाहो तो पैरेलल में कर सकते हो, है ना। और जिन स्टूडेंट का यहाँ पे मैथ बिल्कुल वीक है वो इस सब्जेक्ट को स्किप कर देना, बाकी आप इतना तैयार कर लेना, ठीक है। यानी कि जो स्टूडेंट HIGH COURT LDC के लिए तैयारी कर रहे हैं वो इन सब्जेक्ट को तो अच्छे से स्ट्रॉन्ग कर लेना, ताकि आपके HIGH COURT LDC में 250 प्लस मार्क्स आ सके, ठीक है। इतना आप स्कोर कर सके, इतना अच्छा इन सब्जेक्ट को आपको करना है, एक भी टॉपिक इसमें मिस नहीं करना। उसके अलावा अगर आप सीईटी को पैरेलल लेकर चलना चाहते हो, आप चाहते हो कि जो एलडीसी एग्जाम इसमें होने वाला है उसको भी हम दें, तो उसके लिए आप ये दो सब्जेक्ट एक्स्ट्रा पढ़ सकते हैं। अगर किसी स्टूडेंट की मैथ वीक है तो वो ये दो सब्जेक्ट पढ़ सकता है। सिंपली मैं यही कहूँगी कि एक या दो घंटे इसके लिए निकाल लेना, बाकी आप HIGH COURT LDC पे पूरा फोकस कर लेना, टाइपिंग अच्छे से कर लेना, क्योंकि सीईटी के अंदर जो एलडीसी एग्जाम होने वाला है उसके अंदर भी टाइपिंग मेन रहेगी। टाइपिंग को लेकर आपको फिर टेंशन नहीं रहेगी उस एग्जाम में। यहाँ पर जो CET Exam होगा ये आपका प्री एग्जाम रहेगा। लगभग मान कर चलो अगर आपकी एलडीसी में दस हज़ार पोस्ट आती है तो पाँच गुना स्टूडेंट उसमें पास किए जाएंगे, यानी कि पचास हज़ार स्टूडेंट के अंदर आना है। तो उतना आप इतना कर लोगे तो आराम से आप उन स्टूडेंट के अंदर आ जाओगे ना। जो आपका प्री एग्जाम रहेगा सीईटी के लिए वो सिर्फ ओनली पासिंग रहेगा, यानी कि पास करना है, उसके आधार पे मेरिट नहीं बनेगी, मेरिट आपकी जो मेन एग्जाम रहेगा उसके बेस्ड बनने वाली है। तो ये है फ्रेंड्स, जो स्टूडेंट HIGH COURT LDC या फिर CET Exam को लेकर यहाँ पे कंफ्यूज में है तो उनके लिए आ, मेरा जो सजेशन था वो, तो फ्रेंड्स मेरा यही कहना है कि जिन स्टूडेंट ने अदर एग्जाम की अच्छे से तैयारी की है उन सभी स्टूडेंट के लिए ये तीन सब्जेक्ट जो है हार्ड नहीं रहने वाले। क्योंकि मैथ की बात करें तो बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं कि मैथ को लास्ट टाइम में भी अगर फाइव डेज में करें, क्योंकि उनकी पहले से प्रैक्टिस होती है, अगर वो फाइव डेज भी लास्ट डे में करें तो भी उनकी मैथ यहाँ पे कंप्लीट हो जाती है, जो बेसिक क्वेश्चंस होते हैं ना वो कर सकते हैं। और कंप्यूटर मैंने आपको दिखा दिया कि सिलेबस बहुत ही कम है और बचा हुआ सब्जेक्ट आपका साइंस है, तो साइंस भी बहुत सारे स्टूडेंट की स्ट्रॉन्ग होती है, तो इसमें भी आपको ज़्यादा डिफिकल्टी नहीं रहेगी, क्योंकि साइंस जो है ज़्यादा वास्ट नहीं है। जिस प्रकार से अपने जीके की बात करते हैं, जीके बहुत ज़्यादा वास्ट है, साइंस एक लिमिटेड चीज़ होती है, तो उसमें कितने क्वेश्चंस बन सकते हैं उसके अकॉर्डिंग आपको देखना है। बाकी फ्रेंड्स जिन स्टूडेंट ने इन सब्जेक्ट को बिल्कुल नहीं देखा वो यहाँ पे HIGH COURT LDC exam के साथ में CET Exam की तैयारी ना करें, ठीक है।
अब फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने ये चीज़ें आपके साथ क्यों शेयर की, क्यों HIGHCOURT LDC EXAM के साथ में आप जो है CET Exam को भी दे सकते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स मेरा यही मानना है कि आपके साथ में यहाँ पे प्लान बी भी होना चाहिए, है ना, क्योंकि आपको सिर्फ एक या दो घंटे एक्स्ट्रा देने हैं, उसके अलावा आप यहाँ पे कुछ भी आ, मत सोचें कि आपको ज़्यादा टाइम देना है। अगर आप HIGHCOURT LDC EXAM की तैयारी कर रहे हैं तो आप उस एग्ज़ाम के लिए सात आठ घंटे, है ना, दे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे अगर अपनी बात करें तो फ्रेंड्स मैं आपके साथ इस बात को लेकर इसलिए डिस्कस कर रही हूँ कि बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिनके मन में ये डाउट आ रहा है कि मानकर चलो जिन स्टूडेंट ने HIGHCOURT LDC फॉर्म भर रखा है उन्होंने सीईटी फॉर्म जरूर फिल किया, बहुत सारे स्टूडेंट होंगे, लेकिन अब फॉर्म फिल करने के बाद में उनके मन में डाउट आ रहा है कि क्या हम दोनों एग्जाम की एक साथ तैयारी कर पाएंगे या फिर नहीं, है ना। तो वो सारी चीज़ें मैंने आपके साथ शेयर की है। आप HIGHCOURT LDC पे ज़्यादा फोकस करें, प्लस में प्लान बी को किस प्रकार से आप साथ लेकर चल सकते हैं। फ्रेंड्स ये सारी चीज़ें मैंने आपके साथ क्यों शेयर की है, क्योंकि फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं मैंने खुद ने गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी की है, ठीक है। ये सारी चीज़ें हर एक एस्पिरेंट के मन में आती है। और फ्रेंड्स मैंने खुद ने वीडियो एग्जाम और कंप्यूटर अनुदेशक भर्ती का जो एग्ज़ाम था दोनों ही क्लियर किए हैं, दोनों के एग्ज़ाम भी एक ही टाइम में थे, ज़्यादा गैप भी नहीं रहा था। तो फ्रेंड्स ये सारी चीज़ें हैं जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ठीक है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। और फ्रेंड्स अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेना। स्टडी ओरिएंटेड कोई भी डाउट आपके मन में है तो आप इस चैनल से जुड़े रहना और कमेंट बॉक्स के अंदर अपने डाउट जरूर लिख सकते हो, ठीक है।